गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और परिवार के साथ होंगे। ठीक है बच्चों, आज हम पाठ दो, घी, गुड़ और शहद देने वाले वृक्ष पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, आप लोगों को मैंने पाठ एक पढ़ा लिया है, अब हम पाठ दो पढ़ेंगे। पाठ दो का नाम है घी, गुड़ और शहद देने वाला वृक्ष। ठीक है बच्चों, आपने कभी सुना है कि एक वृक्ष से, एक पेड़ से घी, गुड़ और शहद मिलता हो? पर आज हम उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है बच्चों, देखते हैं इस पाठ में क्या कहा गया है। इस पाठ में आओ मैं तुम्हें यह बताती हूँ कि यह वृक्ष कहाँ मिलता है। ठीक है बच्चों, कौन सा वृक्ष? घी, गुड़ और शहद देने वाला वृक्ष। ठीक है बच्चों, देखते हैं उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में एक ऐसा वृक्ष पाया जाता है जो क्या देता है? घी, गुड़ और शहद देता है। इसके अलावा यह वृक्ष फल, औषधि, जानवरों के लिए चारा, ईंधन और कीड़ों व चूहों को मारने के लिए कीटनाशक का भी काम करता है। ठीक है बच्चों, उपलब्ध कराता है। इस पेड़ के बीज से घी की तरह एक इतना तैलीय इतना तैलीय पदार्थ निकलता है कि एक अंग्रेज ने इसका इस इसका नाम ही घी वाला वृक्ष है ना, इंडियन बटर ट्री रख दिया है। ठीक है बच्चों, क्या रख दिया है, किसने रखा है? एक अंग्रेज ने, एक अंग्रेज ने इसका नाम इसका नाम इंडियन बटर ट्री रख दिया है, मतलब घी देने वाला वृक्ष। ठीक है बच्चों, इसका, इसमें, इसके बीच से ना एक तरल पदार्थ निकलता है, है ना, इसी वजह से इसका नाम पड़ा है। ठीक है, आगे देखते हैं लो स्थानीय लोग, है ना, जहाँ ये यह पेड़ जहाँ उगता है वहाँ के जो स्थानीय लोग होते हैं इस पेड़ को च्यूरा नाम से जाना जाता है। वहाँ के लोग इसको क्या कहते हैं? च्यूरा वृक्ष कहते हैं। ठीक है बच्चों, यह अमूल्य वृक्ष कुमाऊं एवं पिथौरागढ़ जनपद तथा भारत नेपाल की सीमा पर काली नदी के काली नदी के किनारे तीन हजार फीट की ऊंचाई पर पाया जाता है। कहाँ कहाँ पाया जाता है यह? यह वृक्ष पिथौरागढ़ जनपद के, है ना, भारत और नेपाल की सीमा पर पाया जाता है। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं। जब वहाँ उस जब वहाँ उसे ज़्यादा तादाद में उगाने का प्रयास किया जा रहा, अब अब वहाँ इसे ज़्यादा तादाद में उगाने का प्रयास किया जा रहा है। यह वृक्ष वहाँ की जलवायु में ही पनपता है है ना बच्चों? ये जो वृक्ष है, जो घी, गुड़ और शहद देता है, यह वृक्ष कहीं और नहीं उगता है, ठीक है बच्चों? क्यों? क्योंकि यहाँ बाकी जगह की जो जलवायु है, वो उस पौधे के लिए, उस पेड़ के लिए सही नहीं है। सिर्फ उत्तराखंड की जलवायु जो है वहाँ के लिए उपयुक्त है, इसलिए यह पेड़ जो है वहीं ही उगता है। लोग इसे कल्प वृक्ष के समान मानते हैं, ठीक है बच्चों? उन इलाकों में लोगों के लिए घी का यही एकमात्र साधन है, ठीक है बच्चों? वहाँ यह ये जो पेड़ है उससे उन लोग घी प्राप्त करते हैं, तो उनके लिए घी प्राप्त करने का यह पेड़ ही एकमात्र क्या है, साधन है, ठीक है। जिसके पास फल देने वाले जिसके पास फल देने वाले तीन चार चूरा वृक्ष होते हैं, उसे साल भर बाजार से वनस्पति घी खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उन वृक्षों से ही गुड़ और शुद्ध शहद भी प्राप्त करता है, है ना। जी जिसके पास तीन चार, जिसके घर में अगर तीन चार तीन चार चूरा वृक्ष के पेड़ होंगे ना बच्चों, वहाँ उनको ना साल भर कोई भी वनस्पति घी, जैसे हम लोग मार्केट से कोई घी खरीदते हैं ना, तो उनको वो खरीदना नहीं पड़ता है, उनको साल भर उससे प्राप्त हो जाता है। साथ में उससे घी गुड़ भी बनता है और शुद्ध शहद भी मिल जाता है, ठीक है। यह वृक्ष छायादार और फैला हुआ होता है। इसके फलने फूलने का समय अक्टूबर से जनवरी तक होता है बच्चों, ठीक है। इसमें फल फूल कब लगता है? अक्टूबर माह से जनवरी तक इसमें फल फूल लगता है और जुलाई अगस्त में फल क्या हो जाते हैं, पक जाते हैं। पके हुए पीले पीले रंग के पके हुए फल जो हैं वो पीले रंग के होते हैं और ये काफ़ी क्या होते हैं बच्चों, मीठे व स्वादिष्ट होते हैं और इसके फूल जो है वो सुगंधित रहते हैं ना, वो खुशबू देने वाले होते हैं, ठीक है बच्चों। इसका जो फूल निकलता है वो चारों तरफ वातावरण में इसकी खुशबू जो है वो फैल जाती है, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं। महक से ही मालूम पड़ जाता है कि चूरा पकने वाला है, चू है ना। महक, उसकी खुशबू इतनी चारों तरफ फैल जाती है जिससे यह पता चल जाता है कि हाँ अब चूरा जो है वह पकने वाला है। गांव के लोग इन फल को बड़े चाव से खाते भी हैं और एक भी बीज फेंकते नहीं हैं। इस वृक्ष पर फल काफ़ी होते हैं। पके फलों के बीजों को आसानी से इकट्ठा कर करने के लिए वे कभी-कभी बंदरों एवं लंगूरों को वृक्ष वृक्षों से फल खाने देते हैं, है ना। अब क्या करते हैं, इतने ज़्यादा फल होते हैं कि उसको तो वो उन लोग खा नहीं पाते हैं, इसलिए क्या करते हैं, बंदर अगर फलों को खाने आते हैं ना तो उनको भगाते नहीं हैं वो, है ना। और बंदर लोग क्या करते हैं, फल को खाकर बीज को नीचे गिरा देते हैं, ठीक है बच्चों। और उस उनको बीज को वो क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं, ठीक है। <clears throat> एक वृक्ष में, एक वृक्ष से करीब एक से डेढ़ क्विंटल तक बीज प्रतिवर्ष मिल जाता है है ना? एक वृक्ष मतलब एक पेड़ से कितना? एक से डेढ़ क्विंटल, है ना बच्चों? बीज उससे हमको एक साल में मिल जाता है, ये मिल जाता है। ये बीज स्थानीय लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी होती है। ये जो बीज होता है वो वहाँ के लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी होता है। इन बीजों के छील को छील के छिलके निकाल कर क्या करते हैं, अंदर के भाग को धूप में में हल्की या आँच या हल्की आँच पर सुखाकर पीस लिया जाता है है ना। उन बीजों को इकट्ठा करके छील कर उसको क्या करते हैं उन लोग, या तो धूप में सुखा देते हैं या फिर उसको हल्की आँच में सेक देते हैं। ठीक है बच्चों, और और पानी में उबाल लिया जाता है। कुछ देर उबालने के बाद उसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने पर घी मक्खन मक्खन की तरह खाद्य पदार्थ पानी की तरह पर तैरने लगता है। जैसे कि आप लोगों के घरों में दूध दूध होता होगा, मक्खन होता होगा, है ना? आपकी माँ लोग दही बनाते होंगे, जब उसको मथते होंगे तो एक मक्खन निकलता है ना, जिसको गर्म करके हम लोग घी बनाते हैं। वैसे ही उस बीज को जब गर्म किया जाता है और फिर ठंडा करने किया जाता है तो उसमें भी वैसे ही मक्खन की तरह एक पदार्थ निकलता है, जिसको उन्हों वो क्या करते हैं, खाद्य पदार्थ निकलता है, जिसको उन्होंने घी की तरह उसको उपयोग करते हैं। ठीक है बच्चों, देखने में यह क्या होता है, बिल्कुल वनस्पति घी की तरह सफ़ेद दिखाई देता है तथा साधारण ताप पर ठोस हो जाता है, है ना। जब वो नॉर्मल ताप पर आता है तो वो वैसे ही घी की तरह जम जाता है। लोग इसी घी से पूड़ी, हलवा एवं अन्य पकवान बनाते हैं जो अत्यंत स्वादिष्ट और हानि रहित होते हैं। यह घी गाय भैंस के घी से काफ़ी मिलता जुलता है। ठीक है बच्चों, ये जो घी है वो दिखने में किसके जैसे होता है, बिल्कुल जैसे हम घी बनाते हैं ना गाय के दूध से, वैसे ही ये होता है। ठीक है, मिट्टी के मिट्टी के तेल के अभाव में वो क्या करते हैं, यह घी जलाने के काम में में भी आता है। जैसे हम लोग मिट्टी के दिए जलाते हैं तो उसमें तेल डालकर जलाते हैं ना, वैसे ही ये क्या करते हैं, उस घी को घी को जलाने का कार्य भी करते हैं। यह यह जो है वो जैसे मोमबत्ती जलाते हैं तो वो धुआँ नहीं निकलता है ना, वैसे ही इस यह धुआँ रहित होता है। ठीक है बच्चों, यही नहीं, जाड़ों में जब हाथ पैर तथा होंठ ठंड से फटने लगते हैं या गठियावात हो जाता है, तब स्थानीय लोग लोगों के लिए यह चूरा घी एक अचूक दवा का काम करता है। वे इसी घी को गर्म कर धूप में मालिश करके रोग का उपचार करते हैं। ठीक है बच्चों, ये जो घी है वह उनके लिए बहुत ही अचूक दवा का काम भी करती है, है ना। वे गर्म उसको गर्म कर लेते हैं घी को और धूप में बैठकर उसकी मालिश करते हैं। ठीक है बच्चों, देखिए आगे क्या बोलते हैं, आगे बता रहा है कि चूरा घी में एक महत्वपूर्ण रसायन होता है, है ना, जिसे पॉमेटिक अम्ल कहते हैं। यह रसायन विभिन्न औषधियों तथा सौंदर्यवर्धक रसायन बनाने के काम में आता है। ठीक है बच्चों, इसमें क्या पाया जाता है? पामेस्टिक अम्ल पाया जाता है इस जो घी, चूरा घी होता है उसमें, ठीक है ना। और यह कि क्या बनाने के, औषधि बनाने तथा सौंदर्यवर्धक रसायन बनाने के काम में आता है। ठीक है, अक्टूबर नवंबर के महीने में जब यह वृक्ष अच्छी तरह पुष्पित हो जाता है तब इसके सफ़ेद फूल मधुमक्खियों के को बहुत आकर्षित करते हैं, है ना। इसका जो फूल होता है वो कब कब खिलता है? अक्टूबर और नवंबर के महीने में। तो वो फूल जो है वो मधुमक्खियों को अपनी तरफ आकर्षित करता है और जिससे क्या होता है, मधुमक्खी जो है वो उस पेड़ पर छत्ते बनाते हैं। ठीक है बच्चों, तो यही कारण यही कारण है कि पिथौरागढ़ और नेपाल के के पास के इलाकों में जहाँ चूरा के वृक्ष अधिक होते हैं, शुद्ध एवं सुस्वाद शहद हमेशा उपलब्ध होता है, है ना। क्यों होता है? क्योंकि उस वृक्ष के फूल से क्या होता है कि मधुमक्खियाँ आकर्षित होती हैं और उससे क्या होता है, छत्ते बनाती हैं, जिससे वहाँ के स्थानीय लोग जो हैं वो क्या करते हैं, उससे शहद बनाते हैं। इसलिए वहाँ पे हमेशा शहद बहुत आसानी से मिल जाता है। ठीक है, मधुमक्खी पालन गृहों को इन्हीं वृक्षों के पास रखा जाए तो शहद सुगमता से मिल सकता है, परंतु वो इसके लिए बाकायदा वैज्ञानिक तकनीकी अपनानी होगी। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं। जब ये चूरा वृक्ष पुष्पित होते हैं तब स्थानीय लोग इस पर चढ़कर बड़ी सावधानी से डाली को हिलाकर फूलों का रस बर्तन में इकट्ठा कर लेते हैं, है ना। फूलों का जो रस होता है उसको बर्तन में वो क्या करते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं और इसे छान कर उबाल कर क्या करते हैं, गुड़ बनाते हैं, है ना। अब हमने पढ़ा है घी किससे बनाते हैं, इसके चूरा वृक्ष का जो फल होता है, है ना, फल से जो बीज निकलता है उससे घी बनता है और फूल के रस से क्या बनता है, गुड़ बनता है बच्चों, है ना। क्या प्राप्त करते हैं, गुड़ प्राप्त कर लेते हैं। यह गुड़ देखने खाने में बिल्कुल गन्ने के रस के गुड़ जैसा ही होता है, है ना। लोग इसे औषधि के रूप में भी प्रयोग में लाते हैं बच्चों। फूलों के रस से बना यह अनोखा गुड़ नेपाल और पिथौरागढ़ के उन्हीं इलाकों में मिल सकता है जहाँ चूरा के वृक्ष होते हैं। ठीक है, चूरा के वृक्ष होते हैं, वहीं पे क्या मिलेगा, यह एक गुड़ जो है वो मिलेगा, बाकी जगह पे उसका गुड़ जो है वो नहीं मिलेगा। ठीक है बच्चों, क्योंकि इसका उत्पादन कहाँ होता है, वहीं पे पिथौरागढ़ में होता है, इसलिए वह उसी इलाके में ही यह गुड़ मिलता है। वह वह सब स्थानीय स्तर पर ही खप जाता है। हाँ, तुम चाहो तो वहाँ जाकर इस अनोखे वृक्ष से घी, गुड़ और शहद का लुत्फ़ उठा सकते हो, है ना। और वहाँ का जो घी गुड़ है वो किसी और इलाके में नहीं मिलता है और नहीं वहाँ से कहीं और जाता है, क्योंकि वहाँ के लोगों तक ही वह खपत हो जाती है, इस वजह से वो आगे और नहीं जा पाता है। ठीक है बच्चों, अगर आपको वह चाहिए रहेगा तो आपको वहाँ जाकर ही उसका लुत्फ़ उठाना पड़ेगा। आगे देखते हैं, वैज्ञानिकों को इस वृक्ष की ऐसी ऐसी पौध तैयार करनी चाहिए जिससे यह अन्य क्षेत्रों में भी पर्याप्त मात्रा में उगाया जा सके और इसका बड़े पैमाने पर भरपूर लाभ प्राप्त हो सके, है ना। और वैज्ञानिकों को क्या करना चाहिए बच्चों कि ऐसे ही वृक्ष के पौधे तैयार करने चाहिए और दूसरे क्षेत्रों में, है ना, अन्य राज्यों में भी इसको उगाया जा सके और इसका भरपूर लाभ प्राप्त कर सके। ठीक है बच्चों, आप लोगों को आ, समझ में आया होगा, मैं आशा करती हूँ कि अच्छे से समझ में आया होगा और आप लोग भी इसको एक बार और अच्छे से घर में पढ़िएगा। ठीक है, आगे देखते हैं, आगे इसका शब्दार्थ दिया हुआ है। शब्दार्थ आपको कॉपी में, ये जो शब्दार्थ दिया हुआ है ये सारे शब्दार्थ आपको इसे देखकर कॉपी में लिखना है। ठीक है बच्चों, उसके बाद इसका प्रश्न उत्तर, हाँ आपको ये दिया हुआ है प्रश्न और अभ्यास। ठीक है बच्चों, ये क्या दिया हुआ है, प्रश्न और अभ्यास। ठीक है, ये है तुम्हारे आसपास पाए जाने वाले पेड़ों के नाम व उससे संबंधित जानकारी तालिका में भरो। ठीक है बच्चों, आपको ये जो तालिका दी हुई है, है ना, ये आपको ऐसे ही बनानी है और आपके आसपास में पेड़ पाए जाते हैं, है ना, कुछ कुछ पेड़ पाए जाते हैं, उनके बारे में आपको लिखना लिखना है। जैसे कि हमारे आसपास, हमारे घर के पास नीम का पेड़ पाया जाता है, है ना, नीम का पेड़ पाया जाता है और उ, उसकी उपयोगिता क्या है, वह औषधि बनाने के काम में आती है। ऐसे आपको कितने वन टू थ्री ऐसे कम से कम चार पेड़ के नाम यहाँ पर लिखने हैं। ठीक है बच्चों, और उसकी उपयोगिता और उसकी ऊंचाई लिखनी है। ये तालिका आप अपने अपने घर में अपने बड़ों से पूछकर बना सकते हैं। बाकी का प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को और अच्छे से समझाऊंगी। ठीक है बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बाकी हम कल देखेंगे। सो थैंक यू बच्चों, अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए।